हाई फ्रेंड्स मेरा नाम है अनुक और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं फेसाइब की दोस्तों अगर आपको फेसाइब के बारे में पता हो तो ये दो दिनों में इतना ज़्यादा पॉपलर हो गया कि इसके 10 मिलियंस डाउलोडर हो गया है यानि 10 करोण से भी जादा फ्रेंड्स आप अंदाजा तक नहीं लगा सकते कि इस अप्लिकेशन का मालिक दो दिनों में कितना ज़्यादा कमाया होगा 10 मिलियंस डाउलोडर यानि करोण के उपर की कम आई जिसको भी देखो वो फेसाइब के थ्रू अपने चहरे को 60 साल पुराना बना कर सोचल मीडिया पर अप्लोड कर रहे हैं फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि एप्लिकेशन नया है फ्रेंड्स ये अप्लिकेशन तो पुराना है बट आज की डेट में ये ट्रेंडिंग टॉपिक इसलिए बन गया है कि कुछ सेलिबिट्रेज लोगों ने इसका इस्तिमाल किया दरहसल फ्रेंड्स ये एक ऐसा अप्लिकेशन है जिसकी हेल्प से आप किसी भी चहरे को इस तरह से बना सकते हैं जिस तरह से वो 60 साल बाद दिखेगा मान लिजे friends आज आपकी उमर 20 साल है तो आप इस application की help से 80 साल बात कैसे दिखेंगे देख सकते हैं इसके लिए करना क्या होता है यानि इस application को हम use कैसे करेंगे यह हम आगे थोड़ी दिर में जानेंगे इससे पहले हम यह जान लेते हैं कि यह application इतना जादा दो दिनों में popular कैसे हो गया Actually friends दो-तीन दिन पहले कुछ celebrities लोगों ने यानि बड़े लोगों ने जैसे hero, crickators यह लोगों ने इस application को use किया और अपने pick को बुढ़ापे में convert करके social media पर upload कर दिया जिसके कारण यह application दो-तीन दिनों में इतना जादा popular हो गया कि आज की date में यह trending topic है तो अगर आप इसे use नहीं किये हैं तो एक बार try ज़रूर करिएगा वैसे भी friends मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस application को कैसे use करना है तो चलिए सुरू करते हैं दोस्तो इस समय मैं अपने android phone के screen पर हूँ और बात करने वादा हूँ कि face app को कैसे use करना है वो भी proper way में तो चलिए सबसे पहले हम अपने phone के menu में जाते हैं और play store को open कर लेते हैं नेट नहीं आना है चलिए हम net on कर लेते हैं और play store के search बार में type करते हैं face app जब आप face app करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले number पर face app आता है और इसका logo यहाँ पर आपको दिखने को मिल जाता है simply आपको इस पर click करके इसे open करना है open करते ही play store में यह front में open हो जाता है friends यहाँ पर देखिए 4.5 की rating दी गई है और यहाँ पर 1 million reviews भी दिये गए है और से भी ज्यादा friends यह application right now बहुत ही यूज हो रहा है trust me friends friends अभी 3-4 दिन पहले यहाँ पर 10 million प्लस था अभी दिखे 100 million प्लस वह भी 2-3 दिनों में friends इसे हम यहाँ पर click करके install कर लेते हैं friends देखिए यह application right now हमारे phone में install हो रहा है friends finally application download हो चुका है और हमारे phone में इस समय install हो रहा है और finally application हमारे phone में install भी हो चुका है तो चलिए अब हम इसे open कर लेते हैं friends open करने पर इसका interface कुछ इस तरह से सो होता है friends अब यहाँ पर आपको next करना है फिर से next करना है एक बार all next करना है उसके बाद start कर देना है friends अब आपको यहाँ पर agree कर देना है agree करने के बाद यहाँ पर आपको gallery पर click करना है और यहाँ पर यह application permission मांग रहा है तो यहाँ से इसे allow कर देना है friends इसे use करना बहुत ही simple है और आप बिल्कुल आसानी से use भी कर पाएंगे friends यहाँ पर देखिए gallery का option है यहाँ पर आप इस पर click करके gallery से photo ले सकते हैं और उसे convert कर सकते हैं यहाँ पर आप directly facebook से भी कर सकते हैं friends यहाँ पर आप नीचे देखेंगे तो camera का option दिखाई दे रहा है यहाँ पर आप चाहें तो selfie या फिर back camera से भी click करके pick को आप convert कर सकते हैं प्रेंड्स यहां पर कुछ फोटेज आल्रेडी दिये गए हैं जिसकी हेल्प से आप यहां पर डेमो करके चेक कर सकते हैं तो चलिए मैं यहां पर बीच वाला फोटो को सिलेक्ट कर लेता हूं इसी तरह से आपको अपने गैलरी से या फिर फोटो क्लिक करके यहां पर फोटो सिलेक्ट करना है और यहां पर देखिए आपको कई आपसन मिल जाते हैं इंप्रेशन कैसा होना चाहिए इसमाइल यहां पर डाढ़ी या फिर बाल कलर करना है आपको यहां पर और स्क्रोल करेंगे तो hair style, glasses यानि चस्मा यहां पर है आपको age का option simply आपको यहां पर age को select करना है और यहां पर दिखाई दे रहा है आपको कि किस तरह से यानि जादा old का चाहिए, हलका old का या फिर young का तो अपने अनुसार आप यहां पर select कर सकते हैं तो चलिए हम यहां पर जादा old के लिए select करते हैं डाढ़ी ओड़ी सहीद इसके लिए हम तीसरे option को select करते हैं फ्रेंड्स यहां पर देखी यह photo change हो चुका है और यहां पर यह चहरा जो है कितना old लग रहा है फ्रेंड्स यहां पर जरूरी नहीं है कि आप के लिए फोटो को convert कर सकते हैं यहां पर चाहें तो आप glasses लगा सकते हैं किस तरह का glass चाहिए black color का या फिर white color का यहां पर आप अपने अनुसार यहां पर set कर सकते हैं फ्रेंड्स यहां पर आप select करने के बाद option को यहां पर apply पर जरूर क्लिक करना है apply पर क्लिक करने से यहां पर आपको download का option मिल जाता है यहां पर click करके आप उसके बाद download कर सकते हैं फ्रेंड्स यहां पर देखिए बहुत सारे impressions दिये हुए हैं आपको जो अच्छा लगता है इंप्रेशन उस पर आपको क्लिक करना है उसके बाद अपलाइब पर क्लिक कर देना है बस फ्रेंड्स से यह कुछ टफ नहीं था बस इसे आसानी से आप यूज कर सकते हैं चली फ्रेंड्स अब मैं बैक आ आपको अप्लाइब करना है यहां पर डाउwn लोड का आपको हैंसे डाउनलोड करना है सो फ्रेंड्स बहुत ही है आप बिलकुल आसानी से यूज कर सकते हैं इसे एक्चली फ्रेंड्स यह एप्लिकेशन एक बेस्ट अप्लिकेशन है जिसकी हेल्प से आपके चहरे को यह 80 साल पुराना बनाता है, friends I hope कि इस application को अब आप यूज कर पाएंगे आपको कोई problem नहीं आने वाली है और अगर आती भी है तो आप वीडियो के नीचे comment जरूर करिएगा, मैं reply जरूर करूँगा So friends, आज की वीडियो में हमने face app से जुड़ी कुछ बाते जाने और साथ ही ये भी जाना किसे कैसे इस्तेमाल करना है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ सेर करिए और अगर आपके मन में कोई question हो इस app से related तो वीडियो के नीचे comment करिए मैं reply जरूर करूँगा